कथावाचन कौशल तैयारी, पाठ और पाठ के बाद। जब आप कहानियों सुनाते हैं तो सुनिश्चित करें कि आप सुनने वालों की आँखों में देखें। यदि आप विभिन्न पात्रों के लिए भिन्न स्वरों का उपयोग करते हैं और उदाहरण के लिए उपयुक्त समय पर अपनी आवाज़ की तीव्रता और सुर को बदलकर फुसफुसाते या चिल्लाते हैं तो उन्हें आनंद आएगा। कहानी की प्रमुख घटनाओं का अभ्यास कीजिए ताकि आप इसे पुस्तक के बिना स्वयं अपने शब्दों में मौखिक रूप से सुना सकें। कक्षा में कहानी को मूर्त रूप देने के लिए आप वस्तुओं या कपड़ों जैसी सामग्री भी ला सकते हैं। जब आप कोई नई कहानी सुनाएँ, तो उसका उद्देश्य समझाना न भूलें और विद्यार्थियों को इस बारे में बताएँ कि वे क्या सीख सकते हैं। आपको प्रमुख शब्दावली उन्हें बतानी होगी व कहानी की मूलभूत संकल्पनाओं के बारे में उन्हें जागरूक रखना होगा। आप कोई पारंपरिक कहानी कहने वाला भी विद्यालय में ला सकते हैं, लेकिन सुनिश्चित करें कि जो सीखा जाना है, वह कहानी कहने वाले व विद्यार्थियों दोनों को स्पष्ट हो। कहानी सुनाना सुनने के अलावा भी विद्यार्थियों की कई गतिविधियों को प्रोत्साहित कर सकता है। विद्यार्थियों से कहानी में आए सभी रंगों के नाम लिखने, चित्र बनाने, प्रमुख घटनाएँ याद करने, संवाद बनाने या अंत को बदलने को कहा जा सकता है। उन्हें समूहों में विभाजित करके चित्र या सामग्री देकर कहानी को किसी और परिप्रेक्ष्य में कहने को कहा जा सकता है। किसी कहानी का विश्लेषण करके विद्यार्थियों से कल्पना में से तथ्य को अलग करने, किसी अद्भुत घटना के वैज्ञानिक स्पष्टीकरण पर चर्चा करने या गणित के प्रश्नों को हल करने को कहा जा सकता है। विद्यार्थियों से खुद अपनी कहानी बनाने को कहना बहुत सशक्त तरीका है। यदि आप उन्हें काम करने के लिए कहानी का कोई ढांचा, सामग्री व भाषा देंगे, तो विद्यार्थी गणित व विज्ञान के जटिल विचारों पर भी खुद अपनी बनाई कहानियाँ कह सकते हैं। वास्तव में वे अपनी कहानियों की उपमाओं के माध्यम विचारों से खेलते हैं, अर्थ का अन्वेषण करते हैं और कल्पना को समझने योग्य बनाते हैं। कक्षा में कहानी सुनाना और ऊँची आवाज़ में बोलकर कहानियों को पढ़ना भाषा सिखाने के मुख्य स्रोत है। कहानियाँ बनाना, याद करना और दोहराना शिक्षकों और साथ ही विद्यार्थियों के लिए भी सीखने की एक प्रक्रिया है। एक रोचक और जीवंत तरीके से कहानी सुनाने की क्षमता शिक्षक के लिए एक महत्वपूर्ण गुण है। बेशक एक अच्छी कहानी मनोरंजक होती है, लेकिन साथ ही यह महत्वपूर्ण अवधारणाएँ, दृष्टिकोण और भाषा कौशल सीखने की ओर विद्यार्थियों का ध्यान भी आकर्षित करती है। कहानियाँ सुनना और सुनाना एक आनंददायक गतिविधि है जो विद्यार्थियों और शिक्षकों को एक साझा अनुभव के लिए साथ लाती है। कोई ऐसी कहानी चुने जिसे आप और आपके विद्यार्थी हिंदी में या उनकी स्थानीय भाषा में अच्छी तरह जानते हों। यह किसी पुस्तक से भी हो सकती है, लेकिन आपको पुस्तक के बिना यह कहानी बोलकर सुनानी होगी। यह कहानी आपकी पाठ्यपुस्तक के किसी विषय से जुड़ी हो सकती है या यह किसी स्थानीय त्योहार अथवा सामुदायिक आयोजन से जुड़ी हो सकती है।
यह कहानी एक सामान्य तरीके से विद्यार्थियों के अनुभवों के लिए महत्वपूर्ण हो सकती है, या यह विज्ञान, इतिहास या भूगोल जैसे किसी विषय विशेष में उनका ज्ञान विकसित करने वाली हो सकती है। संभव है कि इस कहानी में कोई ऐसा नैतिक संदेश हो जिसे सिखाना आपको विद्यार्थियों के लिए महत्वपूर्ण लगता हो, शायद आप कोई पारंपरिक कथा चुनेंगे। यह कहानी आपकी कक्षा के लिए उपयुक्त क्यों है? कहानी का चयन। कहानी की अवधि पर विचार करें। क्या इसे थोड़े से समय में सुनाया जा सकता है? कहानी की कठिनाई पर विचार करें। इसमें उपयोग किए गए शब्द और वाक्यांश परिचित हैं या अपरिचित? कहानी में आप कहाँ रुककर विद्यार्थियों को अपने साथ शामिल होने या अपने पीछे दोहराने के लिए कह सकते हैं। इस बात पर विचार करें कि क्या कहानी हाशिए पर मौजूद समूहों के दृष्टिकोण से समावेशक है। क्या इस कहानी के कारण कोई विद्यार्थी खुद को उपेक्षित या शर्मिंदा महसूस कर सकता है? इस बारे में सोचें कि आपके पास कौन से साधन या चित्र हैं या बनाने की आवश्यकता है, जिससे कहानी को विद्यार्थियों के लिए अधिक जीवंत बनाने में मदद मिल सकती है। उदाहरण के लिए, क्या आपको किसी टोपी, झाड़ू या लॉब के चित्रों की ज़रूरत पड़ेगी? या आप वास्तविक वस्तुओं का उपयोग करेंगे? पाठ की तैयारी। कोई ऐसी कहानी चुनें जो आपको अच्छी तरह मालूम है। इस कहानी का एक बहुत सरल अंग्रेज़ी संस्करण तैयार करें। यह कहानी सुनाने का अभ्यास करें ताकि आप इसमें आत्मविश्वास महसूस करें। मुख्य शब्द और वाक्यांश चुनें। ऐसे शब्द और वाक्यांश चुनें जो कहानी के लिए महत्वपूर्ण हैं और कहानी में बार बार आते हैं, ताकि विद्यार्थियों को उन्हें सुनने और उनका अभ्यास करने के अवसर एक से ज़्यादा बार मिले। इन शब्दों को यादगार और सरल बनाएँ ताकि विद्यार्थियों को उन्हें सीखने में मज़ा आए। अंग्रेज़ी के मुख्य शब्दों और वाक्यांशों को शब्द कार्डों पर लिखें। शब्द कार्डों से मेल खाने वाले चित्र बनाएँ, ये चित्र स्वयं बनाएँ या किसी पत्रिका से काट लें। अथवा टोपी, झाड़ू या गमले जैसी वस्तुओं का उपयोग करें। इन शब्द कार्डों और चित्रों या वस्तुओं का उपयोग करके कहानी सुनाने का अभ्यास करें। कहानी में ऐसे पल ढूंढें जहाँ रुककर आप विद्यार्थियों से अपने पीछे दोहराने के लिए कह सकते हैं या आपके साथ मिलकर वे वाक्यांश दोहरा सकते हैं। यह तय करें कि आप किस तरह विद्यार्थियों को कहानी सुनने के लिए तैयार करेंगे, लय, गीत, ड्रम, घंटी या अन्य विधि। पाठ में विद्यार्थियों को एक कहानी के लिए तैयार करें ताकि वे सभी इसे सुने, कोई घंटी बजाएँ, ड्रम बजाएँ, ताली बजाएँ। उन्हें बताएँ कि वे यह कहानी अंग्रेज़ी में सुनेंगे और आपके साथ अंग्रेज़ी का अभ्यास करेंगे। कहानी सुनाएँ, धीरे धीरे बोलें, हावभावों और चेहरे की भावनाओं का उपयोग करें। शब्द कार्ड, चित्र या वस्तुएँ दिखाएँ। विद्यार्थियों को इसे दोहराने और इसमें जुड़ने के लिए प्रोत्साहित करें।
अंग्रेजी में दोहरावपूर्ण शब्दों या वाक्यांशों का मिलान चित्रों या वस्तुओं के साथ करके इनका अभ्यास करें। कथा पाठ के बाद अंग्रेजी शब्दों और वाक्यांशों को दीवार पर रखें ताकि विद्यार्थी उन्हें पढ़ना और अभ्यास करना जारी रख सकें। विद्यार्थियों को वह कहानी अंग्रेजी में फिर से सुनने के लिए प्रेरित करें। जब आप फिर से यह कहानी सुनाते हैं तो विद्यार्थियों से प्रश्न पूछें, जैसे अब इसके बाद क्या हुआ था, यह घटना कहाँ हुई थी, या ऐसा किसने किया था। इसे विद्यार्थियों की समझ का मूल्यांकन करने के अवसर के रूप में उपयोग करें।